जयपुर विकास प्राधिकरण के जोन नंबर नौ में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने शुक्रवार शाम एक बड़े ऑपरेशन के तहत Tehsildar, JEN, Patwari समेत सात अधिकारियों को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। ACB की इस कार्रवाई ने सरकारी विभागों में व्याप्त भ्रष्टाचार को एक बार फिर उजागर कर दिया है। ACB के एडिशनल एस पी हिमांशु कुलदीप ने जानकारी दी कि तहसीलदार लक्ष्मीकांत गुप्ता, JEN खेमराज मीणा, पटवारी रविकांत शर्मा, पटवारी विमला मीणा, गिरदावर रुक्मणी, गिरदावर श्रीराम शर्मा और दलाल महेश मीणा को गिरफ्तार किया गया। महेश, जो विमला का पति है, इस पूरी डील का सूत्रधार था। ACB की टीम ने छापेमारी के दौरान इन अधिकारियों के कब्जे से डेढ़ लाख रुपए बरामद किए हैं। ये रिश्वत की रकम तहसीलदार, JEN और अन्य कर्मचारियों के बीच बांटी जा रही थी। इस छापेमारी का मुख्य कारण एक पीड़ित की शिकायत थी, जिसे पिछले बारह महीनों से लैंड कन्वर्जन के काम के लिए अधिकारियों द्वारा लगातार परेशान किया जा रहा था। इस दौरान पटवारी विमला मीणा के पति महेश ने पीड़ित को बारह तेरह लाख रुपए की मांग की थी, लेकिन अंततः डेढ़ लाख रुपए के अंदर डील फाइनल हो गई। पीड़ित की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए ACB ने बीस से अधिक टीमों का गठन किया और जोन नंबर नौ की गहन जांच की। शिकायत सही पाए जाने पर शुक्रवार शाम को पीड़ित को डेढ़ लाख रुपए लेकर रिश्वतखोर अधिकारियों के पास भेजा गया। जब इन अधिकारियों ने रकम आपस में बांटनी शुरू की, तभी ACB की टीम ने रेड मारी। अधिकारियों ने घबराहट में रुपए अलमारी के पीछे और अंडरगारमेंट्स में छिपाने की कोशिश की, लेकिन ACB ने सभी को धर दबोचा। जोन नंबर नौ के ऑफिस में उस वक्त पचास से ज्यादा अधिकारी और कर्मचारी मौजूद थे। ACB की टीम ने ढाई घंटे तक चली इस कार्रवाई के दौरान हर व्यक्ति से गहन पूछताछ की। पूछताछ के बाद निर्दोष पाए गए कर्मचारियों को छोड़ दिया गया, जबकि संदिग्ध अधिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया। इस छापेमारी के कुछ दिनों पहले JDA की एक मीटिंग के दौरान जेडीसी मंजू राजपाल के निदेशक को कमीशन के मामले में चेतावनी दी थी। हालांकि इसके बावजूद रिश्वतखोरी की घटनाएं जारी थी, जो अब ACB की इस कार्रवाई के बाद खुलकर सामने आई है। ACB द्वारा पकड़े गए सभी आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है और उनके घरों की भी तलाशी ली जा रही है।
कि ब्यूरो के अंदर जोन नौ के जो अधिकारीगण है, Tehsildar है, पटवारी है व अन्य अधिकारीगण है, ये सब लोग उनसे उनके काम करने के एवज में, वैध काम करने के एवज में रिश्वत राशि मांग रहे हैं। इस एवज में हमने इसका सत्यापन किया। सत्यापन कई दौर में किया, ये पुष्टि करने के लिए कि कौन कौन लोग इन्वॉल्व है, सबका खुलासा किया जाए। व्यापक स्तर पर सत्यापन करने के बाद इसकी पुष्टि हुई और उसी क्रम में आज हमने एक बड़े स्तर पर कार्रवाई करके डी जी पी साहब, हमारे जो डी जी साहब हैं मेडा साहब, उनके नेतृत्व के अंदर आज हमने पूरी कार्रवाई करी, जिसके अंदर हमने सात लोगों को डिटेन किया है और डेढ़ लाख रुपए की उनको उन्होंने जो मांग की थी, डेढ़ लाख रुपए उनको दिए थे, जो हमने परिवादी से उन्होंने लिए थे वो हमने रिकवर कर लिए। इसके अतिरिक्त भी लाख एक लाख रुपए हमें मिले इसके अलावा अब हम लोग इस चीज़ की जांच कर रहे हैं कि और लोग किन किन लोगों का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, आगे किन का इन्वॉल्वमेंट है। इसके अलावा और इस तरह की और शिकायतें हमारे पास आ रखी है, उसके क्रम में भी इसमें हम आगे जांच करेंगे।
सर एक
सर और जोन और जोन में भी सर सर्च किया गया है इसके अलावा भी।
अभी तो जोन नाइन और जो जिन अधिकारियों को हमने पकड़ा है इनके घरों पे तलाशी चल रही है। करीब ब्यूरो की बीस टीमें इस काम में लगी हुई हैं। डी जी साहब हमारे इसमें निरंतर कार्रवाई की मॉनिटरिंग कर रहे हैं, डी आई जी साहब हैं रवि साहब, वो निरंतर कार्रवाई कर रहे हैं। और सरकार का ये जो जीरो टॉलरेंस का जो था उसमें JDA पे काफ़ी बार बार शिकायतें प्राप्त हो रही थी, उस क्रम के आज ये कार्रवाई की गई है। और आगे भी इसके अंदर जैसे डेवलपमेंट होगा, जैसे जैसे हमें आगे फैक्ट्स मिलेंगे, आगे आगे हम इस पर कार्रवाई करेंगे।
सर आरोपियों के नाम
ये कैश कहाँ फेंका हुआ था आपने देखा? मैंने आप दीवारों के पीछे से, अलमारियों से, कपड़ों से, और जो कुछ कैश जो था वो महिलाओं के कपड़ों के अंदर से भी बरामद हुआ।
देखो, रिश्वत राशि प्राप्त करने के बाद जैसे ही ब्यूरो की टीम आई यहाँ पर, हाँ। उनको आभास हुआ तो उन्होंने अपने अपने स्तर पर अलग अलग छुपाने का प्रयास किया। उसके बाद हमने स्वतंत्र गवाहों के साथ मिलकर उनसे पूछताछ करके और उनको हमने तलाशी ली तो हमें अलग अलग जगह से वो पैसे रिकवर हो गए।
ये एक लाख रुपए अतिरिक्त मिला है, ये कहाँ से मिला एक लाख रुपए अतिरिक्त?
सात लोग कौन कौन है?
सात लोग में एक तो जोन नाइन के तहसीलदार हैं श्री लक्ष्मीकांत गुप्ता, गिरदावर है श्रीमती रुक्मणी जी पटवारी का चार्ज है, गिरदावर है श्री हरि श्री राम शर्मा और एक गिरदावर है रविकांत शर्मा, पटवारी है रविकांत शर्मा, जेई है खेमराज मीणा एक, और उनके उन, एक विमला है पटवारी जी और उनके हस्बैंड है जो कि यहाँ पर दलाली का काम करते हैं, एजेंट का काम करते हैं लोगों का, महेश मीणा, उनको भी हमने अभी डिटेन किया।
जो एजेंट के मार्फत है कैसे क्या था?
नहीं, आज तो जोन नाइन के अधिकारियों ने खुद ने ही मांग करके खुद ने रिश्वत ली है। एजेंट इसमें इन्वॉल्व था, एजेंट जो था वो पूरा इसका वो ठेका भी ले रहा था काम करने का, और परिवार इतना दुखी हो गया सितंबर दो हज़ार तेईस से निरंतर चक्कर काट काट के काट काट के।
सर आपने बताया ठेका, ठेके की बात हो रही है।
क्या इनके फोन कॉल क्या क्या इनके फोन कॉल सर्विलांस पर लिए गए थे?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये परिवादी हमारे पास आया था, उसके बाद हमने उसको वेरिफिकेशन किया, सत्यापन किया उसके। JDA में आते हैं वो हर चीज़ का वो काम करके हर जगह अपना इनका कांटेक्ट होते हैं और चीज़ों को, फाइलों को आगे निकलवाते हैं। अनावश्यक गलत जो ऑब्जेक्शन लगा लगा के उनको आगे निकलवाते हैं।
जोन कमिश्नर की क्या क्या कोई भूमिका सर इसमें?
अभी इस संबंध में जांच कर रहे हैं और जो भी ऊपर के कोई और अधिकारी का इन्वॉल्वमेंट होगा उस संबंध में आगे कार्रवाई करेंगे।
जोन कमिश्नर से पूछताछ हुई सर अभी?
मोबाइल
अभी अभी हम लोग हमारी कार्रवाई को वाइंड अप कर रहे हैं, इससे जो आगे इन्वेस्टिगेशन से हमें चीज़ें मिलेंगी तब आगे बताएंगे।
सर ये मोबाइल जब्त कर रहे हैं या फिर इनको रिलीज करेंगे? इतने मोबाइल लिए गए हैं उनको।
मोबाइल जब्त होंगे।
इन सभी के अधिकारियों के मोबाइल हमने भी अभी सीज किए हैं, इनका हम परीक्षण कर रहे हैं और आगे जो भी फैक्ट्स हमें मिलेंगे, डिटेल्स मिलेगी, हम आगे आगे इसमें कार्रवाई करेंगे।
सर मैंने देखा कुछ लोगों ने सहयोग नहीं किया, आप लोग जबरदस्ती कर रहे थे और वो सारी चीजें।
जबरदस्ती नहीं था, उसका इन्वेस्टिगेशन का हमारा तरीका, उनको परस्यू किया है कि हम सहयोग करें। अल्टीमेटली उन्होंने हमें हमारी सहयोग किया और कार्रवाई करवाई।